ये देखिएगा यम्मी टेस्टी शादी स्टाइल मखाने और मटर की सब्ज़ी। इस समय मखाने मटर बहुत अच्छे से हरी फ्रेश मटर आ रही है। तो आज हम आपको बनाना बताएंगे बिना लहसुन प्याज के मखाने की सब्ज़ी। और देखिएगा बिना मखा बिना लहसुन और प्याज के भी बहुत अच्छी एकदम यम्मी टेस्टी बनेगी हमारी मखाने की सब्ज़ी। इसमें हमने ना मलाई का हमें यूज़ करना है, ना क्रीम का यूज़ करना है, फिर भी टेस्टी और यम्मी बनेगी मखान मखाने और मटर की सब्ज़ी। तो देख लीजिए, ये हमने ले रखे हैं अपनी मटर, जो कि हाफ कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा है क्वांटिटी। और ये हमने ले रखा है मखाने, जो कि एक कटोरी है। और हमने 10 से 12 काजू ग्राइंड कर लिए हैं। गाइस हमारे यहाँ लाइट की थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, तो जैसे ही लाइट आई हमने पीस कर रख लिया है, जो कि आपको दिखाना भूल गए हैं पीसते हुए। तो आप एक मुट्ठी भी ले सकते हैं, और अगर मखा काजू नहीं भी है तो आप मूंगफली के दाने भी ले सकते हैं। ये देखिए 2 से 3 हमने टमाटर ले लिए हैं मीडियम साइज़ के, जिनको ग्राइंड कर लिया था। और अब हमने रखा है पैन अपना, ठीक है। अब इसमें हम मखाने जो हैं वो ड्राई रोस्ट करेंगे, यानी बिना तेल या घी के ऐसे ही सूखा इनको भूनेंगे। आप चाहें तो आप इनको ऑयल डालकर देख भी सकते हैं। तो इस तरह से मखाने हम हाथ में लेकर के देखेंगे, अगर हमारा मखाना टूट जाता है तो तो हमारा मखाना भुन चुका है, अगर नहीं टूटता है तो मखाना अभी कच्चा है, उसको भून लें। और तो देख लीजिएगा इस हमारे मखाने भुन चुके हैं। तो अब हमने कढ़ाई में ऑयल डाला हुआ है, तो ये करीब बड़ी सर्विंग स्पून, दो बड़े सर्विंग स्पून का ऑयल है, ठीक है। आप अपने हिसाब से ऑयल ले सकते हैं जितना भी खाएं। तो इसको पकाना बहुत ज़रूरी होता है अगर आप मस्टर्ड ऑयल में खाना बना रहे हैं तो। तो हमने जीर एक स्पून ज़ीरा डाला हुआ है और अब हमने डाल दी है टमाटर प्यूरी, क्योंकि जीरा तड़कने जीरा तड़कने के बाद आप टमाटर प्यूरी डाल दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इससे हमारे जो और ड्राई मसाले हम यूज़ करेंगे वो हमारे जलेंगे नहीं। तो ये देखिए एक चम्मच हमने एक स्पून ले लिया है हल्दी यानी टर्मरिक, और ये लिया हुआ है हमने एक स्पून धनिया पाउडर। अब ये हमने ले लिया है कश्मीरी लाल मिर्च, जो कि तीखी नहीं होती है, इसलिए हमने भर के स्पून डाला है। इससे कलर मसाले का बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी आता है। तो देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छे से आया है, कितना यम्मी है। इसी से एकदम रिचनेस आ जाएगी। तो ये हमने काजू का पेस्ट भी इसमें ऐड कर दिया है। इसको भी धीमी धीमी फ्लेम पर हम पका लेंगे इसको।
क्योंकि काजू है वो भी बहुत अच्छा टेस्टी लगेगा। अगर आपके पास काजू नहीं है तो आप मूंगफली के दाने भी डाल सकते हैं, जिन मूंगफली के दाने भी इसमें पीस कर ग्राइंड करके डाल सकते हैं। तो ये देखिएगा हमने अपना मटर भी ऐड किया हुआ है और अब डाला है स्वाद के अनुसार नमक, ठीक है। अगर नमक आप नहीं डालेंगे तो ये मटर कुक नहीं होगी, इसीलिए हमें मसाले के साथ ही मटर को भी कुक कर लेना है, जिससे कि हमारा जल्दी से सब्जी बनकर तैयार हो जाए। तो इसको हम चलाते हुए भून लेंगे और ये देखिए ढक करके अब हम मटर को कुक करेंगे, जिससे कि थोड़ी सी मटर हमारी कुक हो जाए। और देखिए बीच बीच में हम ऐसे चलाते हुए भी रहेंगे, क्योंकि जले मसाले हमारे जले नहीं, इस वजह से अच्छे से इसे भूनेंगे और मसाला भी भुन जाएगा, साथ साथ में मटर भी हमारी कुक हो जाएगी, तो दोनों काम हो जाएंगे। तो उसको ढकते हुए हमें पका लेना है अच्छे से। तो ये देख सकते हैं गाइस हमारा मसाला भी भून चुका है और कलर आप देख सकते हैं कि कितना अच्छे से कलर आया हुआ है मसालों का, और मटर भी हमारी कुक हो चुकी है। तो अब इसमें हम इसको भूनने के बाद में इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, या फिर आप जितनी ग्रेवी का चाहिए, आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उतना पानी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए गाइस अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे और आप देख सकते हैं कि इसमें ऑयल भी दिखने लगा है मसाले में। तो ये देखिए हमने दो कटोरी या दो बाउल पानी ऐड कर लिया है, क्योंकि हमें इसकी ग्रेवी मीडियम कंसिस्टेंसी की चाहिए, ना ज़्यादा थिक और ना ही ज़्यादा पतली। इतनी ग्रेवी चाहिए कि आप इसे राइस के साथ खाएं या चपाती के साथ खाएं तो बहुत अच्छा रहेगा। एक बात गाइस और टिप देना चाहेंगे हम आपको कि इसमें बॉयल पानी डालें, क्योंकि ठंडे पानी डालने से मसाले का टेम्परेचर और पानी का टेम्परेचर दोनों अलग-अलग हो जाते हैं, इस वजह से नहीं बन पाता है। तो गर्म पानी डालेंगे, इससे स्वाद बहुत अच्छा सा रहेगा। तो ये देखिए गाइस हमने अपना मसाला, हमारी ग्रेवी बॉयल हो चुकी है, तो इसमें हमने अपने मखाने डाल दिए हैं। अब इसको आधा मिनट कुक करेंगे ढक करके, उसके बाद में हम इसको सर्व करेंगे। गाइस अगर हमारी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा। ये देखिए गाइस हमारी जो सब्जी है वो बनकर तैयार है। अब इसमें हम अपना ऐड करेंगे गरम मसाला और फिर ऐड करेंगे धनिया। धनिया हमको ज़्यादा अच्छी लगती है थोड़ी सी, तो हम धनिया इसमें थोड़ी ज़्यादा यूज़ करेंगे। तो इसको अब चलाते हुए चलिए हम करते हैं सर्व, और फिर बन गई हमारी सब्जी। तो चलिए सर्व करते हैं। ये देख सकते हैं गाइस इसका कलर, इसका टेक्सचर आप लोग देख सकते हैं कि कितना यम्मी और कितना टेस्टी है। इसको आप चाहे राइस के साथ खाएं या चपाती के साथ खाएं, बहुत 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 ज़्यादा टेस्टी लगने वाला लगने लगता है। तो प्लीज़ अगर हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.